हेलो दोस्तों, मैं हूं पवन सेंगर और आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल इंग्लिश लवर्स में।
अगर दोस्तों आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना भी मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं।
फॉर्म्स ऑफ पोइट्री में फ्रेंड्स आज हम डिस्कस करेंगे मॉक EPIC को। फ्रेंड्स, मॉक वर्ड का मीनिंग होता है मजाक और EPIC का मीनिंग तो आप जानते ही होंगे, यानी कि कोई भी काव्य, यानी कि एक सीरियस वर्क को नॉन सीरियस मोड में लिख देना, उसे बोला जाता है MOCK EPIC, राइट। तो फ्रेंड्स, MOCK EPIC होता क्या है, चलिए जान लेते हैं। The mock epic is a parody of the real epic in a non serious mode. It is also called mock heroic poem. यानी कि MOCK EPIC का मीनिंग क्या होता है, किसी भी रियल EPIC की नकल कर देना। पैरोडी मीन्स होता है दोस्तों नकल कर देना, वो भी नॉन सीरियस मोड में। कोई भी सीरियस EPIC है और उसको नॉन सीरियस मोड में लिख देना, उसे बोलते हैं हम लोग MOCK EPIC. और MOCK EPIC को ही फ्रेंड्स हम लोग बोल सकते हैं मॉक हीरोइक पोएम। अगर इसके एग्जाम्पल्स की बात करें, in Greek battle of the frogs and mice, यानी ग्रीक लैंग्वेज में जो MOCK EPIC का ग्रेटेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है उसे माना जाता है battle of the frogs of mice को। A parody of Homer's Iliad, यानी कि जो होमर्स की इलियड का यानी कि एक तरह का मजाक बनाया गया है, उसको मजाकिया तौर पे लिखा गया है। In English is Alexander's Pope the rape of the lock. अगर इंग्लिश लैंग्वेज की बात की जाए तो उसमें MOCK EPIC का सबसे ग्रेटेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है अलेक्जेंडर पोप्स का जो वर्क है the rape of the lock. I hope friends mock epic के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्म्स ऑफ पोइट्री के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and please share, like, comment and subscribe. Okay, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।